सो हेलो नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं DivyanshuNishith फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। गाइस कैसे हैं आप सभी लोग और कैसे चल रही है आप लोग की अपनी रिवीजन? एक उसी उम्मीद के साथ कि रिवीजन अच्छा चल रहा होगा। और प्लीज़ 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 अगर नहीं कर रहे हैं तो करना शुरू कर दीजिए। मैं बार बार बोलता हूं क्योंकि एक्सपेक्टेड है 15 जून ऑनवर्ड्स आपके एग्जामिनेशन की डेट कभी भी आ सकती है, राइट? तो इसलिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है। दूसरी चीज़, यहाँ पर मैं जितना जो करा रहा हूँ, जो भी चीज़ें मेरे लिए पॉसिबल हैं वो मैं अपने एंड से कर रहा हूँ, लेकिन आपको केवल इस पर डिपेंडेंट नहीं रहना है। घर पे आप अपने एंड से भी प्रिपरेशन करते रहिए अदर सब्जेक्ट्स की, अदर पेपर्स की, राइट? जितना यहाँ पे हम लोग मैक्सिमम कवर अप कर लेंगे वो तो हमारे लिए एक बोनस हो जाएगा, ठीक है ना। एनीवेज, तो गाइज अभी हम लोग का लास्ट जो टॉपिक था वो हम लोग दर्शन पढ़ रहे थे, तो दर्शन की हम लोगों ने काफ़ी सारी बातचीत भी करी थी। अब यहाँ पर बात आती है आज का जो आपका टॉपिक है इस सेशन में, वो टॉपिक आप लोग देख लीजिएगा, शिक्षा दर्शन अर्थ परिभाषा तथा महत्व, यानी educational philosophy meaning definition and its importance और यूटिलिटी, उपयोगिता की भी हम लोग थोड़ी सी बात करेंगे यहाँ पर, ठीक है ना। तो गाइस चलिए अब शुरुआत कर लेते हैं अपने सेशन की। तो गाइस जब बात आती है educational_philosophy की यानी शिक्षा दर्शन की, तो शिक्षा दर्शन को समझने के लिए हम लोग शिक्षा और दर्शन दोनों चीजें समझ चुके थे ना। तो शिक्षा दर्शन क्या हो गया भाई? एजुकेशन और फिलॉसफी को जब मिला दिया गया, यानी एक व्यवहारिक पक्ष को और एक सैद्धांतिक पक्ष को मिला के दर्शन की एक ब्रांच बना दी गई, दर्शन यानी फिलॉसफी की एक ब्रांच बना दी गई, that is called educational_philosophy, ठीक है। तो अब educational_philosophy हुआ क्या? देखिए अपने नाम से ही इसका अर्थ बहुत हद तक क्लियर हो रहा है, शिक्षा दर्शन यानी शिक्षा में आने वाली जो भी समस्याएं हैं उनका जब निवारण, यानी उनका जो भी सोल्यूशन जब हम दर्शन के प्रयोग से करते हैं, राइट, दर्शन को वहां पर हम इस्तेमाल करते हैं, तो वही ब्रांच हमारी कहलाती है शिक्षा दर्शन। यस, तो यानी शिक्षा के क्षेत्र में आने वाली जो भी समस्याएं हैं या जो भी दिक्कतें हैं उनको जब हम दर्शन के थ्रू ऑब्जर्व करके और उसका सोल्यूशन करते हैं तो वही है बेसिकली शिक्षा दर्शन, राइट। तो दर्शन हम लोग चूंकि सब लोग जानते हैं और पढ़ भी चुके हैं कि दर्शन क्या हो गया। दर्शन हो गया एक सैद्धांतिक पक्ष, वहां पर हम सिद्धांतों की बात करते हैं। और शिक्षा क्या हो गया, उन सिद्धांतों को जब हम व्यवहारिकता में अपने लेके आते हैं, अपनी डेली लाइफ में अपने लेके आते हैं, तो वो हो गई शिक्षा, ठीक है ना। तो गाइज इस तरीके से शिक्षा दर्शन का अर्थ बहुत ही सिंपल है, कोई ऐसी इसमें डिफिकल्ट चीज़ नहीं है। चूंकि ये एक टॉपिक है इसलिए वो आपके साथ मेरे को डिस्कस करना था। ये वीडियो भी बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा, बिकॉज सारी चीज़ें इसकी पढ़ी हुई हैं, बस इसको थोड़ा सा एक दूसरे से डिस्कस करने की ज़रूरत है, सारी चीज़ें आपके दिमाग में रिकॉल कर जाएंगी। देखिए अर्थ की बात हम लोग कर चुके हैं, अब परिभाषा। तो परिभाषा के लिए अगेन आपके सामने स्क्रीन पे मैं दो परिभाषाएं दे रहा हूं। इन परिभाषाओं का या तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और अपने नोट्स में मेंशन जरूर करिएगा, राइट। परिभाषाएं आपके सामने हैं। तो गाइज आपकी स्क्रीन पर है हैंडरसन के अनुसार, हैंडरसन ने क्या बोला educational_philosophy के लिए? शिक्षा दर्शन शिक्षा की समस्याओं के अध्ययन में दर्शन का प्रयोग है। बिल्कुल सही बात है, यानी शिक्षा की जो भी समस्याएं हैं उनको हम दर्शन के थ्रू जब हम देखते हैं या दर्शन का इस्तेमाल करके जब हम उन समस्याओं को दूर करते हैं तो वो है बेसिकली शिक्षा दर्शन, ठीक है। नेक्स्ट डेफिनेशन आपके सामने है टी ई शील्ड्स के अनुसार, शिक्षा दर्शन का कार्य शुद्ध दर्शन द्वारा प्रतिपादित सत्यों और सिद्धांतों को शैक्षिक प्रक्रिया के संचालन में प्रयोग करना है। ये भी बिल्कुल सही बात है। अभी जैसा मैंने आपसे बात करी कि जो भी दर्शन के सिद्धांत हैं उनको शैक्षिक प्रक्रिया के थ्रू व्यवहारिकता मिलाना वही शिक्षा दर्शन है, ठीक है, ओके। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोग ने यहाँ पर अर्थ की बात कर ली और हम लोगों ने परिभाषा की बात कर ली, ठीक है ना, परिभाषा भी डन। अब इसके बाद बात आती है किसकी, महत्व की, यानी उपयोगिता हम कह लें या हम बात कर लें सीधे इसके महत्व की कि इसका क्या महत्व है, ठीक है। तो चलिए महत्व को देख लेते हैं। इसका सबसे पहला पॉइंट जो हमने आपको बताया हुआ था, शिक्षा के उद्देश्य को लेके, ठीक है ना। शिक्षा के उद्देश्य की जब बात आती है तो हम लोग पढ़ चुके हैं कि दर्शन का काम क्या होता है, शिक्षा के उद्देश्यों को निर्धारित करना। बिल्कुल सही बात है। ये देखिए सारी वही चीज़ें हैं जो हम लोग पढ़ चुके हैं, बस चूंकि क्या है अभी तक शिक्षा और दर्शन अलग-अलग पढ़ा था या एक दूसरे के लिए इनका हम लोगों ने प्रभाव पढ़ा था, बस शिक्षा दर्शन में वो सारी चीज़ें कंबाइन करके देखनी है, दैट्स इट, और कुछ भी अलग नहीं है, राइट। दैट इज वाई इस वीडियो को बहुत ही शॉर्ट में हम लोग खत्म कर लेंगे। चलिए, तो जब शिक्षा के उद्देश्य की बात हुई तो शिक्षा दर्शन का जो पहला उपयोगिता या महत्व की हम बात करें तो शिक्षा के उद्देश्य को स्पष्ट करना है, राइट। यानी कौन सा हमारे लिए रास्ता, कौन सा हमारा शिक्षा का ऐसा तरीका है जो हमको एक सही रास्ते पे ले जा सकता है, जिससे हमारे अपने निजी जीवन की और हमसे जुड़े हुए जो भी लोग हैं या हमारा जो सामाजिक जीवन है उन सब में हम कुछ ना कुछ एक अच्छा योगदान कर सकें अपनी उस शिक्षा दर्शन के थ्रू, राइट। तो पहला ही उद्देश्य हो गया। दूसरा उद्देश्य आपके सामने, दूसरा है सिद्धांत निरूपण, ठीक है गाइस। अब सिद्धांत निरूपण में भी वही चीज आ जाती है। शिक्षा दर्शन के थ्रू जो भी शिक्षा के सिद्धांत होने चाहिए, राइट, या शिक्षा के लिए जो भी दर्शन के सिद्धांत होने चाहिए, हमें किन सिद्धांतों को इस्तेमाल करना चाहिए अपनी शिक्षा पद्धति में, राइट, एजुकेशनल सिस्टम में, तो उन सारी चीज़ों का भी जो एक सिद्धांतों का निरूपण है वो भी शिक्षा दर्शन के ही थ्रू किया जाता है, राइट। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा शिक्षक के पथ प्रदर्शक के रूप में ये भी एक अच्छा पॉइंट है दोस्तों, और ये सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए बहुत जल्दी आप लोग इस पर कनेक्ट कर पाएंगे। तो बिल्कुल सही बात है गाइस कि एक शिक्षा_दर्शन जो है यानी educational_philosophy है वो एक टीचर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, बिकॉज उस टीचर को अपनी टीचिंग में कौन से मेथड्स को इम्प्लीमेंट करना चाहिए, कौन से मेथड्स लागू करने चाहिए, या अपनी टीचिंग क्वालिटी, गुणवत्ता उसको कैसी रखनी चाहिए, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें उसको कहाँ से बेहतर पता चलती हैं? educational_philosophy से, राइट। यानी बेसिकली है क्या, देखिए जब educational_philosophy की बात आती है तो टीचर के लिए अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले टीचर को तो एक अच्छा एक दार्शनिक होना चाहिए। जब तक उसका दर्शन ही अच्छा नहीं होगा तब तक वो हमारे समाज में जो हमारी आने वाली जनरेशन है जिनको भी वो पढ़ा रहा है वो कैसे उतना बेटर डील कर पाएगा, ना ही उतना बेटर एक एनवायरनमेंट दे पाएगा, राइट। तो दैट इज वाई शिक्षक के लिए educational_philosophy बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो वाकई में उसके पथ प्रदर्शक के ही रूप में काम करता है, ठीक है ना। Okay, now the next point is fourth one, सैद्धांतिक व व्यावहारिक ज्ञान। तो ये भी बात हम लोग कर चुके हैं कि भाई शिक्षा_दर्शन अगर है तो उसमें शिक्षा और दर्शन दोनों है, जैसे अभी हम लोगों ने यहाँ पर बात करी थी इसकी सिद्धांत निरूपण में, तो कुछ कुछ वैसा ही पॉइंट है, सैद्धांतिक और व्यवहारिक ज्ञान। तो शिक्षा_दर्शन के माध्यम से हमें शिक्षा की जो भी सिद्धांत होने चाहिए, राइट, दर्शन के हिसाब से, या उन सिद्धांतों को हमें व्यावहारिकता में कैसे लेके आना है, ये सारी चीज़ें कैसे हमको एक साथ लागू करनी है, क्योंकि शिक्षा में तो सिद्धांतों को व्यावहारिकता में लागू करना है, तो दर्शन के साथ साथ हमें शिक्षा कैसे एक अच्छी तरीके से चलानी है ये भी हमको बताता है educational_philosophy, जिसमें सैद्धांतिक और व्यवहारिक दोनों ही पक्षों के ज्ञान होते हैं, राइट। ओके, इसी तरीके से now the next and last point is प्रशासन तथा प्रबंधन में। दोस्तों ये भी बड़ा अच्छा पॉइंट है और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको बहुत आसानी से समझेंगे। देखिए प्रशासन और प्रबंधन का मतलब क्या हो गया कि किसी भी चीज़ की अगर हम एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें, जैसे अगर हम एक किसी विद्यालय की बात करें तो उस विद्यालय के जो भी अपने नियम कायदे कानून हैं वो बेसिकली डिसाइड कौन करता है, वो वहाँ का जो भी प्रबंधन होता है, राइट, जो भी वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन होता है, जो भी वहाँ का बोर्ड पैनल होता है, राइट, वही सब तो डिसाइड करते हैं। तो सीधी सी चीज़ है कि हमको क्या चीज़ें कैसे और किस तरीके से व्यवस्थित रूप में चलानी है, तो ये सारी चीज़ें भी हमें कौन बताता है, शिक्षा_दर्शन यानी educational_philosophy, राइट। तो educational_philosophy का एक इंपॉर्टेंट रोल प्रशासन और प्रबंधन में भी आता है, ठीक है ना। जब हम और आप देखते हैं कि एडमिनिस्ट्रेशन में किसी भी चीज़ का एडमिनिस्ट्रेशन करना हो तो वहाँ पर उन चीज़ों को हम कैसे सक्सेसफुली कर सकते हैं और क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें हमें शिक्षा_दर्शन के ही माध्यम से पता चलती हैं, राइट। तो बेसिकली कोई ऐसी इसमें डिफिकल्ट चीज़ नहीं थी, बहुत ही एक छोटा सा टॉपिक था। छोटा सा होने का रीज़न भी यही था बिकॉज हम लोग ये सारी बातें कर चुके हैं, राइट। तो दैट इज़ वाई ये बहुत ही छोटा सा एक टॉपिक था। लेकिन आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, शॉर्ट में एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि शिक्षा दर्शन क्या है, इसका अर्थ, परिभाषा और महत्व या उपयोगिता बताइए, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी भाषा में इन चीज़ों को आसानी से वहाँ पर प्रेजेंट कर सकते हो, राइट। तो उम्मीद करता हूँ गाइज ये चीज़ आप लोग को समझ में आई होगी, और अगर वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, कंटेंट में मज़ा आ रहा है, समझ में आ रहा है, तो यार प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल मत भूला करिए, और अपने सर्कल में, अपने फ्रेंड्स के बीच में ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, राइट, सो दैट कि सभी को इसका बेनिफिट मिल सके, जो चीज़ सोच के मैं इन वीडियोज़ को शूट कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो गाइस चलिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा जिन लोगों ने अभी ना किया हो, और अगर बेल बटन नहीं प्रेस किया है तो बेल बटन ज़रूर प्रेस कर दीजिए, सो दैट आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशंस मैं आपको दे सकूँ, राइट। और एग्जामिनेशन की रही बात, तो एग्जामिनेशन का अभी कोई फिक्स डेट नहीं आया है। जैसे ही उसके लिए कोई भी इंफॉर्मेशन आएगी then I will let you know, so do not worry about that, right. Just keep studying, घर में रहिए, सुरक्षित रहिए। वंदे मातरम दोस्तों।